Hey guys, Vishvesh here. चलिए देखते हैं कल मार्केट कैसे मूव कर सकता है और कौन से ऐसे stocks है जो हम ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझना ज़रूरी होगा कि ओवरनाइट हुआ क्या था। इनफैक्ट हम ओवरनाइट का मार्केट देखें उससे पहले हमें ये समझना होगा कि ईरान और इसराइल का टेंशन क्या है। तो सबसे पहले समझिए कि ये जो साइज़ है ये है ईरान आपका, ठीक है, और यहाँ पे ये जो छोटू सा स्ट्रिप है ये है आपका इसराइल। तो ये दोनों कंट्री है। अब हुआ क्या ओवरनाइट, तो इसराइल पे ईरान ने 331 मिसाइल अटैक किया, which include the drone attack also. और अगर आप इनका हिट और मिस का रेशियो देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि 99% of the attack was intercepted by the Israel. अब 99% जो अटैक था वो इंटरसेप्ट किया है, इसके लिए almost half a billion dollar का इनको स्पेंडिंग आ गया। और उनके जो ऑफिशियल स्पोक पर्सन है डेनियल हेगरी, उन्होंने ये कहा कि ये हमने बहुत अच्छे से मैनेज कर लिया है, हमारे नेवल बेस को थोड़ा बहुत अटैक आया है, लेकिन हम we are in a good shape and जितना ईरान ने सोचा था हमने, अ, बहुत अच्छा किया। हमारे सारे जो एयरबेस है वो फुल्ली फंक्शनल है, हमारे सारे रनवे वगैरह सब चल रहे हैं। अब अगर क्विक लुक देखा जाए कि ये वॉर कितनी बड़ी कंसर्न है ग्लोबल मार्केट के लिए, तो उसके लिए आपको इनका स्टेटिस्टिक्स देखना पड़ेगा। अगर ईरान और इसराइल की पॉपुलेशन की बात करें तो 10 टाइम बड़ा है Iran in terms of population. In fact उनकी जो, अ, मैन पावर है वो भी काफ़ी बड़ी है, उनका मिलिट्री पर्सनल भी है वो भी काफ़ी बड़ा है ईरान की बात करें तो। लेकिन जब हम, अ, फाइनेंशियल्स की बात करते हैं और स्पेशली, अ, अ, इसराइल को लेके, तब समझ में आता है कि इसराइल का जो डिफेंस बजट है वो 25 बिलियन है, जबकि ईरान का खाली 10 बिलियन के आसपास है। और टोटल एयरक्राफ्ट इसराइल के पास 612 है, फाइटर एयरक्राफ्ट 241 है। कंपेरेटिवली टू ईरान उनका मिलिट्री काफ़ी स्ट्रांग माना जाएगा, एयर पावर स्पेसिफिकली। इसीलिए कल के दिन में ये जो ईरान का अटैक था वो स्पेसिफिकली अराउंड द एयरबेस था, उनको इन एयर जो स्ट्रॉन्गर बेस है इसको ख़त्म करना था। मेरे हिसाब से वो नाकाम रहे इस चीज़ के लिए, लेकिन मोर और लेस आप ऐसा मान के चल सकते हो कि Israel has a very very stronger air, uh, defence system. अब ओवरऑल अगर हम बात करें तो ईरान का ऑयल प्रोडक्शन इज 3.5 मिलियन बैरल, जबकि इसराइल ऐसा कुछ ऑयल, अ, प्रोडक्ट नहीं, अ, प्रोडक्शन नहीं करता है। अब क्या हुआ, मैं 2-3 मिनट लूँगा इस चीज़ को समझाने के लिए और ये क्यों मैटर करता है वो मैं समझाऊँगा थोड़ी देर में। तो सबसे पहले ये समझिए कि जो जो बाइडन है अमेरिकन प्रेसिडेंट, उन्होंने सबसे पहले सी एन एन पे ये चीज़ कह दी कि भाई ईरान यू वॉन, उनका लार्जली अनसक्सेसफुल अटैक रहा और आपने जो इंटरसेप्शन किया आप उसको अपनी जीत मानो। मतलब वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भैया अब अटैक नहीं करना है। That is the same thing he told on C N N कि जो इसराइल के प्रेसिडेंट है प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू, उनको ये कहा गया कि भाई US will not participate in any offensive operation against Iran. मतलब यूएस नहीं चाहता है ये एस्केलेट हो। क्यों? इलेक्शन ईयर है, ऑलरेडी वहाँ पे इन्फ्लेशन है, रेट कट करने की सिचुएशन पे वो लोग आ गए थे, अब ऐसे में थोड़ा इन्फ्लेशन बढ़ गया है। अब ऐसे में अगर वॉर सिचुएशन और एस्केलेट होती है तो US is not in condition to handle, तो वो तो क्लियरली कह रहा है। लेकिन at the same time Israel जो है वो इसराइल ऐसा कह रहा है कि बॉस जो भी हमें हार्म करेगा हम उनको जवाब देंगे मुंह तोड़, whoever hurt us we will hurt them back, this is the statement by Netanyahu. अब ये जब बात कर रहे हैं तो आपको ये समझना होगा कि अभी रीसेंट लेटेस्ट, मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ 12:45 संडे, अभी रीसेंट लेटेस्ट स्टेटमेंट ऐसे आ रहे हैं। ईरान ने कहा है कि हमारा अटैक जो था वो लार्जली डन हो गया है, we will not attack further if there is no retaliation from the Israel. अब ये बहुत अच्छा स्टेटमेंट आया है, लेकिन at the same time US forces जो है वो रिपोर्टेडली हाई अलर्ट पे है और यूएस एयर फोर्सेस अराउंड, अगर आप मिडिल ईस्ट का पोजीशन देखोगे तो कुछ इस तरह से है, you know, ये टोटल पोजीशनिंग है यूएस फोर्सेस की अराउंड द, uh, मिडिल ईस्ट के आसपास। अब ये हम क्यों देख रहे हैं? ये हम इसलिए देख रहे हैं बिकॉज जो रशियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने ऐसा कहा कि अगर यूएस ईरान के अगेंस्ट में इसराइल को सपोर्ट करेगा तो हम ईरान का साथ देंगे। अब ये बहुत बड़ा सीरियस हो जाता है। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली न्यूज़ नेगेटिव है, हमारे मार्केट पे मेजर इम्पैक्ट होगा, हम थोड़ी देर में देखेंगे, फिर हम ये देखेंगे स्टॉक भी कौन से ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन गाइज अगर ये एस्केलेट होता है तो प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि ईरान ऑलरेडी बड़ा है, इसराइल का डिफेंस सिस्टम अच्छा है, इसराइल के साथ में यूएस खड़ा है, इसराइल का डिफेंस बजट बहुत बड़ा है, और अगर ईरान के साथ रशिया आ जाता है फ्रॉम अ मिलिट्री सपोर्ट तो मेरे हिसाब से ये वॉर एस्केलेट होगा। लेकिन एक समझदारी की बात हुई है, ईरान ने अटैक किया, अटैक के बाद ऐसा बोलता है बस हमको जो करना था हमने कर लिया, हमारे, हमारा ये you know some sort of a revenge था, अब आप अगर कुछ नहीं करोगे तो हम कुछ नहीं करेंगे। एंड दैट इज़ वेयर अगर इसराइल स्मार्ट है और वो यूएस की सुनता है और अगर रिटेलिएट नहीं करता है तो मेरे हिसाब से लार्जली हमें गैप डाउन ओपन होंगे और कहीं पे सेटल हो जाने चाहिए। बट अगर गलती से इस चीज़ को एस्केलेट हो जाता है तो मुझे लगता है ये चीज़ बहुत डेंजरस शेप में आ सकती है। तो गाइस पाँच मिनट लिए मैंने ओवरऑल ग्लोबल सिचुएशन समझाने के लिए कि क्या हो सकता है, और हम ग्लोबल सिचुएशन को समझ रहे हैं तो सबसे पहले ये समझते हैं कि ओवरनाइट हुआ क्या था। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं क्रूड से। तो क्रूड ऑलरेडी 85-60 के आसपास है, और अगर क्रूड का दिसंबर का लो देखो तो 68 का था, तो वहाँ से ऑलमोस्ट थर्टी डॉलर का हमने जंप देखा था। लेकिन कल के लास्ट के क्रूड के सेशन में आप देखोगे तो 87.60 वाला क्रूड 85 हो गया था। तो कल के सेशन में मार्केट वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि ऐसा कोई ग्लोबल अटैक होगा ईरान से।
इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है क्रूड कल खुलने ही वाला है पाँच टका ऊपर, ठीक है। सो क्रूड ऊपर आ जाएगा बिकॉज एनर्जी मार्केट वो इंडिकेट नहीं कर रहा था, मार्केट में कहीं पे प्रिपरेशन ही नहीं था कि इस तरह का कुछ होने वाला है, तो एनर्जी मार्केट शॉर्ट अप हो जाएगा because Iran is a major producer of the oil, right. वहाँ पे टेंशन होगा तो ऑयल के प्रोडक्शन पे प्रॉब्लम होगा, तो क्रूड पे इम्पैक्ट आएगा बिकॉज ग्लोबल सप्लाई को हर्ट हो सकता है। अब एट द सेम टाइम अगर आप गोल्ड को देखते हो तो गोल्ड का लास्ट दो तीन घंटे का जो प्राइस एक्शन था वो भी यही चीज़ इंडिकेट कर रहा है। 2430 से गोल्ड 2330 तक सौ डॉलर इंट्राडे में गोल्ड स्लिप हो गया था। Some sort of profit booking मानो या शॉर्ट मानो, जो मानना है मानो, लेकिन गोल्ड मार्केट भी ये इंडिकेट नहीं कर रहा था इस तरह का होगा। तो दैट मीन्स ग्लोबल मार्केट में कोई भी geopolitical टेंशन को लेके कहीं पे भी ऐसा कोई भी प्रिपरेशन नहीं था, at least looking at the macro indicator like crude and gold. अब जब जाके आप डॉलर इंडेक्स को देखते हो तो डॉलर इंडेक्स रिलेटिवली स्ट्रॉन्गर है, राइट। दिस इज इंडिकेटिंग कि यूएस मार्केट बुलंद है और काफ़ी ठीक कर रहा है, मतलब at least from a currency perspective. और अगर आप टेन ईयर यील्ड को देखते हो, टेन ईयर यील्ड इंडिकेट कर रहा है कि वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई, तो मतलब after initial inflation data ten year yield ऊपर गई थी और अब वहाँ पे पुल बैक आया है, तो यहाँ पे भी ऐसा माना जा रहा है कि शायद इन्फ्लेशन कूल ऑफ होगा। अब इस तरह के ग्लोबल इंडिकेटर जो प्रिपेयर्ड नहीं थे उसमें जब आपके डाउ का चार्ट देखते हो तो आपको समझ में आता है भाई थर्टी एट थाउजेंड का सपोर्ट था। मैंने भी प्रीवियस हमारे मार्केट एनालिसिस वीडियो में यही कहा था कि थर्टी एट थाउजेंड एक सपोर्ट है और इसके नीचे अगर जाते हैं तो अगला सपोर्ट थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड का है। अगर डाउ ने थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड का लेवल तोड़ा, you know ये एक सपोर्ट जोन है, ये तोड़ी तो डाउ सीधा थर्टी सेवन तक आ जाएगा, तो ऑलमोस्ट सेवन हंड्रेड पॉइंट डाउ में पेंडिंग है, ठीक है। अब इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रख के हम हमारे मार्केट पे आते हैं which is bank Nifty and Nifty, तो हमें समझ में आता है कि Bank Nifty उतना वीक नहीं था जितना NIFTY वीक था। तो एनी सबसे पहले ये समझते हैं कि निष्कर्ष क्या है। निष्कर्ष ये है कि ईरान ने अटैक किया और ईरान का अटैक लार्जली डन है as per the statement of Iran, अगर इसराइल रिटेलिएट नहीं करता है, और अगर इसराइल रिटेलिएट करता है तो ये प्रॉब्लम होगा। तो हमारे यहाँ गैप डाउन तो ओपन होगा फॉर श्योर, लेकिन ये बहुत बड़ा सिचुएशन नहीं बनेगा अगर इसराइल अटैक नहीं करता है तो। तो अब इस इंफॉर्मेशन को ध्यान में रख के हमें चार्ट को प्रोसेस करना चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं Bank Nifty forty eight five sixty का क्लोज था, 422 पॉइंट नीचे था। मुझे लगता है फोर्टी एट थाउजेंड तक आना चाहिए, which is a very very strong support. ये जो ट्रेंड लाइन है उसका प्लस ये जो स्विंग लाइन है, ये तो यहाँ पे कहीं पे, तो अगर मार्केट फोर्टी एट फाइव सिक्सटी, अगर forty eight four hundred, forty eight five hundred open होता है फ्लैट टू माइनर नेगेटिव, तो पुल बैक पे शॉर्ट करना चाहिए। फोर्टी एट थाउजेंड तक तो हम आ सकते हैं, छः सौ सात सौ पॉइंट Bank Nifty गिर सकता है। इसके नीचे मुझे नहीं लगता है हमें बहुत बड़ा व्यू बनाना चाहिए, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में क्या हुआ है, ग्लोबल मार्केट में एक इवेंट हुई है, लेकिन कहते हैं शायद ये लार्जली अंडर है। अगर हम ओपन होते तो शायद बहुत बड़ा मेल्टडाउन देखा जाता है, लेकिन हम ओपन नहीं है, हम ओवरनाइट क्लोज थे, वीकेंड था और जब हम ओपन हो रहे हैं बाय द टाइम स्टेटमेंट ऐसे आ चुके हैं कि शायद ऐसा बोल रहे हैं ये कर्टेल हो सकता है। अब ये वापस एस्केलेट होगा कि नहीं होगा वो मुझे नहीं पता, बट इस वक्त जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा पता है ग्लोबल मार्केट अभी बहुत ज़्यादा रिएक्ट नहीं करने चाहिए नीजक रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ओनली बिकॉज ऐसा स्टेटमेंट आ चुका है कि Iran does not want to escalate this situation. तो 48,000 अच्छा सपोर्ट माना जाएगा, 600-700 पॉइंट हम नीचे खुलेंगे, 200-300 नीचे खुलने के बाद हम जोर से गिर जाएंगे और यहाँ पे कहीं पे हम सपोर्ट ढूंढेंगे। तो ठीक है, तो Bank Nifty इंट्राडे में एक छोटा सा हेड एंड शोल्डर बना था, इस हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन 48,250 पहला सपोर्ट, यहाँ से पुल बैक अगर मिलता है 48,400 वहाँ शॉर्ट करना है, 48,000 तक का इंट्राडे का मेरा टारगेट होगा। ये हो गया Bank Nifty. अब NIFTY की बात करते हैं और NIFTY की जब बात करते हैं तो NIFTY का जो ये क्लोज है ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छा क्लोज है, बिकॉज ये बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ पर ही क्लोज है, बाईस पाँच सौ उन्नीस का क्लोज था, दो सौ चालीस पॉइंट डाउन था। अब NIFTY मेरे हिसाब से थोड़ा सा वनरेबल हो सकता है, अगर ये सपोर्ट टूटता है तो अगला सपोर्ट NIFTY का बाईस तीन सौ है, तो ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट का हम एक क्रैकडाउन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और अगर बाईस तीन सौ टूटा तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत हो सकती है। तो NIFTY any pullback towards twenty two four hundred, uh, five hundred is likely to be a shorting opportunity. मुझे लगता है NIFTY बाईस तीन सौ should be the very good support. वहाँ पे मेरे हिसाब से एक पॉज लेगा और पुल बैक आएगा, उस पुल बैक में फिर डेटा देख के आपको शॉर्ट इनिशिएट करना है। तो बहुत लार्ज नेगेटिव व्यू नहीं है, बट बहुत, uh, पुल बैक की उम्मीद भी नहीं है। मुझे लगता है बाईस तीन सौ तो आएगा ही आएगा कल के सेशन में। तो एक शॉर्ट स्टैंड बनाना है और शॉर्ट स्टैंड में आपको इस तरह सोचना है कि पुल बैक आए तो शॉर्ट करना है। ठीक है, NIFTY हो गया, Bank Nifty हो गया। अब stocks की बात करते हैं और स्टॉक में सबसे पहले मैं लॉन्ग स्टॉक चूज करूंगा और ये मैं इसलिए चूज कर रहा हूं बिकॉज मार्केट बहुत ज़्यादा नेगेटिव खुलने वाला है, ये हमें उम्मीद है। लेकिन एक स्टॉक जो मुझे लगता है नेगेटिव खुलेगा और मैं खरीदना चाहूँगा वो है टीसीएस। 12 क्वार्टर में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नंबर आए हैं टीसीएस के, बहुत अच्छा चार्ट है और 4000 के आसपास का क्लोज है। यूएस मार्केट में अगर आप नैस्डैक देखते हो, ये नैस्डैक का चार्ट है, साइडवेज है, उतना नहीं गिरा है, मतलब टेक स्टॉक पे उतनी बड़ी इंपैक्ट नहीं आई है। अब ऐसे में अगर टीसीएस 3980, 3970 के आसपास मिलता है तो मुझे लगता है 3930 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करनी चाहिए। पहला टारगेट 4030 और उसके ऊपर 4080 और 4130 के टारगेट रहेंगे। तो टीसीएस इज समथिंग जो शायद मैं लॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से कंसिडर करूंगा even in this bad market, because strong numbers IT should be less impacted. ठीक है, अब तीन स्टॉक जो मुझे खराब लग रहे हैं और ओवरऑल सिमिलर सेक्टर से माना जाएगा ऑटोमोबाइल में से, पहला स्टॉक है टू व्हीलर का, वो है TVS motor. प्योरली टेक्निकल रीजन है, ब्यूटीफुल, आप समझ तो गए होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ। हेड एंड शोल्डर बहुत ही ब्यूटीफुल है, ठीक है। इस हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन 2000 के नीचे होता है तो 2046 का क्लोजर टू एंड हाफ परसेंट नीचे है। अगर ये 2000 के नीचे जाता है और फिर पुल बैक देता है तो 2020-30 के आसपास 2040 के स्टॉप से बेचना चाहिए। मुझे लगता है 1900 तक का लेवल हम एक या दो दिन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो T T V S motor is something which is on the short side में देखूंगा। दूसरा स्टॉक जो मुझे अगेन ऑटो स्पेस में से खराब लग रहा है वो है आपका हीरो मोटर। हीरो मोटर को चार्ट को अगर देखेंगे, beautiful five wave decline, five wave decline के बाद पुल बैक, इस पुल बैक में almost fifty percent retracement, triangle breakdown, जैसे ही four, four, four thousand four hundred टूटता है मुझे लगता है फोर्टी वन हंड्रेड तक जाना चाहिए, मतलब इसका इक्वालिटी करना चाहिए। तो ये एक स्टॉक वीकर है जो शायद शॉर्ट के लिए मैं अपने रडार में रखूंगा। और तीसरा स्टॉक जो मुझे खराब लग रहा है, जो उतना वीक नहीं माना जाएगा लेकिन अंडर परफॉर्मर माना जाएगा, लेकिन उसका रीजन भी अगेन टेक्निकल है, ये है beautiful five wave decline Tata motor, pull back 78% retracement, double top intraday में इन्वर्टेड हैमर, जैसे ही 1000 टूटता है 970 तक आ जाएगा। तो टाटा मोटर अगर 1000 टूटता है तो 1015, 1020 के स्टॉप लॉस से शॉर्ट करूंगा 970 के लिए। टीवीएस मोटर मैंने बता दिया आपको 2000 के नीचे जाता है तो 2100 तक का, और मैंने हीरो मोटर बता दिया 4400 के नीचे 4100 के लिए। एक लॉन्ग जो अच्छा लगता है वो है टीसीएस। टीसीएस अगर नीचे मिलता है you know thirty nine eighty, thirty nine sixty की रेंज में तो थर्टी नाइन थर्टी के स्टॉप लॉस से लॉन्ग करेंगे। Four thousand, four thousand thirty, four zero eight zero तक के टारगेट। NIFTY बाईस पाँच सौ के नीचे बाईस तीन सौ तक आ सकता है और बाईस तीन सौ गया तो बाईस एक सौ तक आ सकता है, लेकिन मुझे लगता नहीं बाईस तीन सौ जाना चाहिए बिकॉज ईरान का जो स्टेटमेंट है वो शायद मार्केट को एक सपोर्ट दे सकता है। और लास्ट में bank Nifty forty eight thousand तक का फॉल, मतलब सात सौ आठ सौ पॉइंट नीचे होंगे लेकिन कवर होके छः सौ तक रह सकते हैं। तो ये था, अ, ग्लोबल मार्केट के ऊपर व्यू पॉइंट, कौन से स्टॉक ट्रेड कर सकते हैं। मुझे बताइए कमेंट में, what do you think world war three हो सकती है क्या? पुतिन और यूएस इनडायरेक्टली एक दूसरे के साथ वॉर करेंगे? Let me know in comment what is your thought. Thank you so much and have a great day. Bye bye.